फेलोपिन ट्यूब्स की ब्लॉकेज गर्पदारण करने में एक बहुत बड़ी समस्या है और 25-30% of couples जो कंसीव नहीं कर पा रहे हैं उनमें ट्यूबल ब्लॉक ही कारण है नमस्कार, मैं डॉक्टर विदूशी जैला जैन और आज हमारी IVF सीरीज में जो आज का एपिसोड है वो है फेलोपिन ट्यूब्स ब्लॉकेज की समस्या और उसका निदान तो अगर हम देखें तो 25-30% जो couples हैं जो conceive नहीं कर पा रहे हैं, उनमें देखा गया है कि जो फेलोपिन ट्यूब्स होती हैं उनका एक ट्यूब का या दोनों ट्यूब का ब्लॉक होना ही सबसे बड़ा कारण है ये जो ब्लॉक है, ये कई कारणों से होता है तो अगर हम देखें कि क्या चीज़े हैं जो हो सकती है तो सबसे पहले हैं infections अगर आपको कोई भी infection है जैसे कि chlamydia, gonorrhea, tuberculosis तो ये जाके आपके blood stream से, खून से जाते वे फेलोपिन ट्यूब में जाके उन्हें ब्लॉक कर सकती है कई बार हम देखते हैं कि जो लेडी है वो हिस्ट्री देती है कि पहले कभी बच्चपन में या कभी उसके बाद उन्हें चाती का tuberculosis या खून में tuberculosis, TB होना या गाठें TB की होनी अगर ऐसा हुआ है और ये महिला अगर गर्बदारन नहीं कर पा रही है तो इन्हें fallopian tubes का tuberculosis हो सकता है दूसरा कारण जो बहुत commonly देखा गया है वो है infection with clamidia या ganoria ये infections के जो लक्षन है वो है अगर एक महिला हमेशा उनको नीचे योनी में दर्द होना उन्हें period जो है नियमत आना period में बहुत दर्द होना संभोग के समय दर्द होना और हमेशा ही एक गंदे ड्रिसाव का महसूस होना अगर ऐसा कोई भी लक्षन है तो इसका मतलब है उन्हें chronic pelvic infection या chronic infection हो सकता है जिसके वज़े से fallopian tubes block हो सकती है उसके अलावा एक बहुत बड़ा reason जो आजकर हम देखते हैं कि fallopian tubes का block होने का कारण वो है endometriosis ये एक ऐसी बिमारी है जिसमें महावारी के टाइम पे बहुत ज़ादा दर्द होता है और कुछ खून की गाठें हमारे अंडे दानी में बन जाती है जो fallopian tubes को भी चिपका देती है जिसके वज़े से fallopian tubes block हो जाती है तो अगर ये कोई भी कारण है तो ये fallopian tubes के blockage का कारण बन सकती है अगर कोई महिला कुछ लक्षण है अगर वो उनसे सफर कर रही है कि उन्हें पता चले कि मुझे क्या infection या fallopian tubes blockage हो सकता है तो ये जो लक्षण मैंने आपको बताए जैसे हमेशा ही नीचे pain होना, दर्द होना और एक गंदा रिसाव होना अगर ऐसा कुछ भी है और अगर आप गर्ब धारन करने में असमर्त हैं तो आप अपने डॉक्टर के पास जाएए और अपनी fallopian tubes की testing कराईए Coming to the next point कि इसके fallopian tubes के blockage को हम test कैसे कर सकते हैं सबसे पहले और सबसे common और बहुत आराम से मिलने वाना test जो है उसको कहते हैं tubal patency test या HSG hysterosalpingography ये एक test होता है जो एक तरीके का x-ray होता है इसमें नीचे गर्ब में एक पतली सी tube या cannula डालके उसमें dye डाय डालके एक x-ray खीचा जाता है और देखा जाता है उस x-ray में कि जो डाय आपके गर्ब के अंदर डाली गई है अगर आपके tubes खुली होंगी तो वो डाय गर्ब से होते होते हैं uterus से होते हैं तो phalopen tubes में आके फैलेगी अंदर आपके पेट के अंदर तो ये x-ray में पकड़ में आ जाता है और अगर आपके phalopen tubes एक भी या दोनों ब्लॉक होंगी तो x-ray में ये भी दिखेगा कि phalopen tubes कहां पे ब्लॉक हैं तो सबसे पहले और सबसे कॉमन ये test जरूर करवाएं अगर कोई भी शक है कि आपके phalopen tubes ब्लॉक है दूसरी जो test है उसका नाम है sonosalpingography या एक तरीके का ultrasound ultrasound के द्वारा हम ये पदा करते हैं जैसे cyst ये सब तो हमें दिखता ही है लेकिन कभी-कभी phalopen tubes में पानी या पस भी बर जाता है जिससे phalopen tubes सूच जाती है तब इसको हम कहते हैं hydro salpings तो ये एक चीज है जो हमें ultrasound पे पकड़ में आ सकती है तो अगर आपके doctor को ऐसे कोई भी लक्षन दिख रहे हैं जिसमें hydro salpings दिख रहा है तो इसका मतलब हो सकता है कि ये tube infected है और damaged है पहले से ही दूसी चीज इसमें एक sonosalpingography हम कर सकते हैं मतलब कि normal saline को ultrasound के time पे ही योनी के अंदर डालके उसका दोनों tube से निकलता वा रिसाव भी पकड़ा जा सकता है ultrasound पे उसके अलावा जो बाकी test है उन्हें कहते हैं blood test कुछ blood test हैं जो mainly हम infections के लिए करते हैं जिनके मैंने नाम लिये हैं जैसे chlamydia, gonorrhea and tuberculosis तो ये test जो हैं ये blood से या skin से भी कर सकते हैं और इन test से हमें ये पता चल सकता है अगर कोई महिला कोई भी chronic infection से ग्रसित हैं उसके अलावा एक बहुत ही advanced और बहुत ही लाब धायक और मददगार test हैं उसको कहते हैं laparoscopy and hysteroscopy अगर कोई भी शक है आपकी doctor को कि आपकी tubes block है या आपके HSG में आया है कि आपकी एक tube या दोनों tubes block हैं तो आपको आपकी doctor hysterolaparoscopy की सलाह देंगे laparoscopy सबसे कारगार तब है जब पूरी tubes का जो आखरी का हिस्सा होता है जिसको fimbria कहते हैं अगर वो बंद है अगर fimbria बंद होते हैं तो laparoscopy के द्वारा उसकी reconstructive surgery करके उसको खोला जा सकता है और दूसरा जो जाच है उसको कहते हैं hysteroscopy hysteroscopy में हम अंदर से uterus के अंदर एक दूर्बीन डाल के देखते हैं और especially उन cases में जहां पे आपका tube का ब्लॉक है बच्चेदानी से जहां वो tube जुड़ती है अगर वहां वो ब्लॉक है उसको कहते हैं coronal block और ऐसे cases में hysteroscopy द्वारा recangulation कर सकते हैं तो यह वो सारे test हैं जिससे आपको tube block है या नहीं और एक है block या दोनों block है और कौन सी exact जगे पे block है इसका पूरा ज्यान मिल सकता है इसके अलावा जब diagnosis हो चुका हो कि tubes block हैं तो उसके आगे treatment क्या होना चाहिए सबसे पहले तो यह जरूरी है कि अगर जो आपकी investigations है अगर उसमें आया है कि आप infection से ग्रसित है तो सबसे पहली चीज है treatment with medication तो medicine में सबसे पहले infection control जो gonorrhea, chlamydia और chronic infections के लिए करा जाता है antibiotic द्वारा दूसरा बहुत important है tuberculosis अगर आपकी doctor को diagnosis हो चुका है कि tuberculosis की लक्षन है और tube इसलिए block है तो आपकी anti-tubercular treatment start होता है और इसको 6 से 12 महिने तक का भी लेना पड़ सकता है उसके अलावा medication के बाद अगर हो सकता है कि आपकी सिर्फ एक ही tube बंद हो अगर किसी में लाग कि एक tube खुली भी है तो वो normal, natural, स्वभाविक तरीके से भी गर्धारन कर सकती है लेकिन ये बहुत जरूरी है जानना कि वो जो tube खुली भी है वो स्वस्थ है या नहीं तो आप naturally भी try कर सकती है अगर आपकी एक tube खुली भी है लेकिन वो couples जिनकी दोनों tubes बंद है उनके लिए इन medicines के अरावा कुछ चीज़े और भी है जैसे पहले हम लोग बहुत hydrocortisone या steroid injections हम लोग uterus के अंदर डालके tubes को खोलने की कोशिश भी करते थे और आज भी जहाँ जहाँ बहुत ज़ादा tubes में infection पाया जाता है वहाँ अभी भी ये therapy काम करती है लेकिन मैं मुझे आपको आज एक चीज़ बहुत सपश्ट ये बतानी है कि अगर आपके दोनो नलें, दोनो tubes block हैं तो अपना ज़ादा time waste मत करिए आप सबसे पहले surgically इसको खुलवाने की कोशिश करिए laparoscopy और histoscopy के द्वारा अगर उसके बाद आपके tubes खुल जाती है तो आप naturally try करिए या IUI की मदद लीजिए लेकिन अगर laparoscopy के बावजूत आपकी tubes खुल नहीं पाती है या खुलने के बावजूत भी आप गर्ब धारण करने में असमर्त हैं तो आप इधर उधर नहीं भटके आप time waste मत करिए और सबसे कारगा treatment जो है tubal block के लिए वो है IVF that is test tube baby आप इसका सहारा लीजिए हमने बहुत देखे हैं couples जो tubal block के वज़े से सालों साल अपने गवा देते हैं जिसके वज़े से उमर बढ़ती रहती है महिला की और tubes के साथ साथ अंडे में भी कमी आनी शुरू हो जाती है इसलिए मैं आज सारी महिलाओं से ये request करूंगी अपने सारे couple से कि अगर बहुत साल हो गए हैं और tubes बंद हैं तो आप time waste मत करिए IVF आप एक वरदान है जो specially block tubes के लिए बनाया गया था इसकी शुरुवात ही tubal blockage के लिए करीज गई थी और ऐसे मरीज जिनकी tubes block होती है उनको बहुत अच्छी सवलता मिलती है test tube baby के जरीए test tube baby को अगर हम देखें तो block tubes में उसका किस तरीके की प्रक्रिया होगी सबसे पहले ये important है कि जब हम IVF के test tube baby करते है तो उसमें हमें fallopin tubes की जरुवत नहीं होती अगर आपके fallopin tubes में hydro salpings है मतलब कि उसमें वो फूल गई है और उसमें पस या कुछ गंदा पदार्द भरावा है तो सबसे पहले इन tubes को clipping करके या उनको हटाना बहुत जरूरी है नहीं तो आपका IVF भी fail हो सकता है क्योंकि ये गंदा पानी tube के जरिये वापस retrograde आके आपके भ्रूण को IVF भ्रूण को खराब कर सकता है उसके अलावा इसके अगर आपकी tubes block हैं और कोई hydro salpics नहीं है तो आप directly IVF के लिए भी जा सकते हैं और आपको लापरस्कोपी की जरुवत नहीं है इसमें हम क्या करते हैं आपके eggs बनाते हैं hyper simulation करके आपके अंडे लिये जाते हैं और उनको आपके laboratory में test tube baby मतलब कि sperm के साथ उनको fertilize करके ब्रून का उत्पादन करते हैं और ये baby जो embryo है उसको आपके गर्व में direct implantation कर देते हैं तो इसमें जो आपकी blocked fallopin tubes हैं उनका कोई भी role नहीं है इसलिए IVF की सफलता बहुत देखी गई है test tube baby में जो हम specially tubal blocks के लिए करते हैं तो ये information थी tubal blocks के लिए कुछ कारण और main इसके solution के लिए तो अपना वक्त जाया ना करें और IVF की तरफ जल्दी कदम बढ़ाएं धन्यवाद करता हुआ है बढ़ाद झाल तरफ अपत झाल झाल